समसत के इस नए भवन में जब आदनिय राश्पती जी हम सब को संभुधित करने के लिए आई और जिस गवरव और सम्मान के साथ सेंगोल पूरे प्रोसेशन का नेजरू करने आई और हम सब उसके पीशे पीचे चल देए थे नए सदन में यह नई परंपरा भारत के आजहादी के उस पवित्र पल का प्रतिविम जब साक्षी बनता है तो लोगतंत्र की गरीमा कई गुना उपर चली जाती है यह पचतरवा गणतंत्र दिवस इसके बाद संसत का नया भवन सेंगोल की अगुवाई यह सारा द्रश्च अपने आप में बहुत ही प्रभावी था मैं जब वहां से पुरे कारकम को भागे जारी कर रहा था यहां से तो उतना हमें भव्रता नजर नहीं आती है लेकिन वहां सब मैंने देखा कि वाकई नए सदन में इस गरिमा वरन उपर उपस्थे की में राश्पति उपराश्पति जिवराद हम सब के मन को प्रभावीत करने वाला विद्रश्य हमेशा हमेशा यहां जिन मानिय करीब 60 से जादा मानिय सदेशों ने राश्पति जी के आभार प्रस्थाव पर अपने विचार रखे हैं मैं विनंब्रता के साथ अपने विचार व्यक्त करने वाले सभी अपने मानिय सांसत गण का आभाय व्यक्त करता हूँ मैं विशेश रुप से विपक्ष ने जो संकल पलिया है उसकी सराना करता हूँ उनके भाषण के एक-एक बात से मेरा और देश का विश्वास पक्का हो गया है कि नोंने लंबे अर्शे तक वहां रहने का संकल करने दिया आप कई दसक तक जैसे यहां बैठे थे वैसे ही कई दसक तक वहां बैठने का आपका संकल को और जनता जनारदन तो इश्वर का रूप होती है और आप लोग जिस प्रकार से इंदियनों मेहनत कर रहे हैं मैं पक्का मानता हूं कि इश्वर रूपी जनता जनारदन आपको जरूर आश्रवाद देगे और आप आप जिस उचाई पे हैं उससे भी अधिक उचाई पर जरूर पहुँचेंगे और अगले चुनाओं में दर्शक जिसा में दिखेंगे इस बार आपने आपका कॉंट्रेक्ट उनको दे दिया है क्या आपने इनी चुजों को पुचाया है मैं देख रहा हूं कि आपने से बहुत लोग चुनाओं लड़ने का होसला भी खो चुके हैं और मैंने सुना है मैंने सुना है बहुत लोग बहुत लोग पिछली बार भी सीट बदली इस बार भी कुछ सीट बदलने के फिराक में हैं और मैंने सुना है बहुत लोग अब लोगसाबाय के बजाए राजसाबाय में जाना चाहते हैं तो स्थित्यों का आकड़न करके वो अपना-पना रास्ता ढूंद रहे हैं अधर्ण अधर्दक जी राश्पती जी का भाशन एक प्रकार से तथ्यों के आधार पर हकीकतों के आधार पर एक बहुत बड़ा दस्तावेज है जो देश के सामने राश्पती जीने प्रस्तावेज और इस पूरे दस्तावेज को आप देखेंगे तो उन हकीकतों को समेटने का प्रयास किया है जिससे देश की स्पीड से प्रगद्य कर रहा है किस केल के साथ गतिवीधियों का विस्तार हो रहा है उसका लेखा जोखा आदर्य राश्पती जी ने प्रस्तुत किया है अदर्य राश्पती जी ने भारत के उजवल भविश्य को ध्यान में रखते भी है चार मजबूत स्तंभों पर हम सब का ध्यान के इंद्रित किया है और उनका सही सही आकलन है कि देश के चार स्तंभ जितने जादा मजबूत होंगे जितने जादा विक्षित होंगे जितने जादा समरद्ध होंगे हमारा देश उतना ही समरद्ध होगा उतना ही तेजी से समरद्ध होगा और उनका इन चार स्तंभों का उलेक करते भी है देश की नारी शक्ति, देश की युवाश शक्ति, देश के हमारे गरीब भाईब है और देश के हमारे किछान, हमारे मचवारे, हमारे प्रशुपाला को, उनकी चर्चा लिए है इनके ससक्तिकन के माध्यम से राष्ट के विख्सीद भारत के लख्षो प्राप्त करने के जो राह है, उसका सपष्ट दिशा निर्देश आधमे रात्पदी ने कहा है इसमें माइनोरिटी नहीं है अच्छा होता है हो सकता है आपके हां फिशनमेन माइनोरिटी के नहो हो सकता है आपके हां पशुपालग माइनोरिटी के नहो हो सकता है किसान आपके हां माइनोरिटी के नहो हो सकता है महिलाए आपके हां माइनोरिटी में नहो हो सकता है कि आपक कट पुक्रों में सोचते रहोगे, कट तक समाज को पाथते रहोगे, सब सिमा करो, सिमा करो, बहुत तोड़ा देश को. अच्छा होता है, कि जाते जाते तो कम से कम, इस चर्चा के धर्मयान, कुछ सकारात्मक बाते होती हैं, कुछ सकारात्मक सुझावाते, लेकिन हर बार की तरह आप सब साथियों ने देश को बहुत निराश किया, क्योंकि आपकी सोच की मर्यादा देश समझ पा रहा है, उसको बार-बार दर्द होता कि ये दशा है उनकी, क्योंकि सोचरी की मर्यादा एकनी है, अधने देखें, नेता तो बदल के हैं, लेकिन टेप रिकरडर वही बज़ रही है, वही बातें, कोई नई बात आती नहीं, और पुरानी ढपली, और पुराना राग भही चलता रहता है आपका, चुनाव का वरस्ता थोड़ी महनत करते, कुछ नया निकाल करके लाते जनता को जरा, संदेश गए पाते हुश में भी फेल गए आप, चलिए अभी मैं सिखाता हूँ, आज विपक्ष की जो हाला फुगी ना, इसकी सबसी दोसी कॉंग्रेस पार्टी है, कॉंग्रेस को एक अच्छा विपक्ष बनने का बहुत बड़ा आउसर मिला, और दस साल कम नहीं होते हैं, लेकिन दस साल में उस दाईत्र को निभाने में भी वे पुरी तरा विफल गए हैं, और जब खुद भी फल हो गएं, तो विपक्ष में और भी होना हर लोग है, उनको भी उभरने नहीं दिया, क्योंकि फिर मामला और गड़बड़ हो जाएं, इसलिए हर बार ये करते रहें, कि और पी विपक्ष जो तेज़स जोग हैं, उनको दबा दिया जाएं, हाउस में कई यंग हमारे मानने सामसद गण हैं, उत्सा भी उमंग भी हैं, लेकिन अगर वो बोलें, उनकी छबी उभर जाएं, तो शायद किसी की छबी बहुत दब जाएं, उस चिंता में इस यंग जन्रेशन को मोका न मिले, हाउस को ही चलने नहीं दिये गएं, एन्य एक प्रकार से इतना बड़ा नुक्षान कर दिया है, खुद का भी, विपक्ष का भी, साउसद का भी, और देश का भी, और इसलिए, और मैं हमेशा चाहता हूँ, कि देश को एक स्वस्त अच्छे विपक्षी बहुत जरूरत है, देश ने जीतना परिवारबाद का खामियाजा उठाया है, और उसका खामियाजा खुद कॉंगर्स ने भी उठाया है, अब अधिर बाबु की हालाद हम देख रहे हैं, वर्ना ये समय था संसद में रहने का, लेकिन परिवारबाद की सेवा तो कड़ी पड़ती हैं, अधिन अधिक जी, अब हालत देखिए, हमारे खरगे जी इस सदन से उस सदन सिफ्ट हो गए, और गुलाब नभी जी तो पार्टी से ही शिफ्ट कर गए, ये सब परिवारबाद के भेंट चड़ गए, एक ही प्रोडक्त, बार बार, लौंज करने की चक्कन में कॉंग्रेस की दुकान, ताला लगने की नौत आजए, उडे दुकान हम नहीं कह रहे हैं, आप लोग कह रहे हैं, आप लोग कहते हैं, दुकान फोली हैं, सब जगह भी बोलते हैं दुकान को ताला लगने की बात आगी है यहां हमारे दादा अपनी आदत छोड़नी पाते हैं वहां से बैट बैटे कॉमेंट कर रहे हैं परिवारवाद की मैं जरा समझा देता हुआ है मैं जरा समय ले रहा हूं आज हम किस परिवारवाद की चर्चा करते हैं अगर किसी परिवार में अपने बल्गूते पर जन समर्थन से एक से अधिक अनेक लोग अगर राजनीतिक छेत्र में भी प्रगदी करते हैं उसको हमने कभी परिवारवाद नहीं कहा है हम परिवारवाद की चर्चा वो करते हैं जो पार्टी परिवार चलाता है जो पार्टी परिवार के लोगों को प्राथिक्ता देती है जो पार्टी के सारे नेने परिवार के लोगी करते हैं वो परिवार बात है ना राजनाजी की कोई पुलिटिकल पार्टी है ना अमिशाह की कोई पुलिटिकल पार्टी है और इसलिए जहां एक परिवार तो पार्टीया लिखी जाती है वो लोग तंत्र में उचित नहीं है लोग तंत्र में पार्टी अनेक एक परिवार के दस लोग राजनिती बाए कुछ बुरा नहीं है हम तो चाहते हैं नवजवान लोग आए हम भी चाहते हैं इसकी चर्चा खरिये हमारे साथ आपके साथ मेरा विशे नहीं है देश के लोक्तंत्र के लिए परिवार, बादी, राजनीती, परिवारिक पार्टियों की राजनीती, यह हम सब की चिंता का विशे होना चाहिए और इसलिए मैं किसी परिवार के दो लोग अगर प्रगदी करते हैं, उसको तो मैं स्वागत करूँगा, दस लोग प्रगदी करें मैं स्वागत करूँगा, देश में जितनी नहीं पीडी अच्छे लोग आएं स्वागत होंगे, सवाल यह है कि परिवार ही पार्टिया चलाती है पक्ता है यह द्यक्ष नहीं होगा तो उसका बेटा होगा यह नहीं होगा तो उसका बेटा होगा यह लोकतंतर का खत्रा है और इसलिए अच्छा हुआ दादा थैंक्यू यह विशे कभी बोलता नहीं ते आज बोल दिया मेरे आधनिय अध्यक जी एक ही प्रोड़क को बार-बार लौंद करने का भरपूर प्यास हो रहा है आधनिय अध्यक जी कॉंग्रेस एक फरिवार में उलज गई है देश के करोडों परिवार के आकांचाई और उपलब्दिया वो देख पाहीं नहीं देख सकते नहीं अपने परिवार के बार देखने की तैयारी नहीं है और गोंग्रेस में एक कैंसिल कल्चर डिवलप हुआ है कुछ भी है कैंसिल कुछ भी है कैंसिल यह ऐसे कैंसिल कल्चर में कॉंग्रेस फ़स गई है अगर हम कहते हैं मेक इन इंडिया तो कॉंग्रेस कहते हैं कैंसिल हम कहते हैं आतमंदिर भारत कॉंग्रेस कहते हैं कैंसिल हम कहते हैं दौकल फॉर लोकल टॉ ज़िए और ज़िए फिप्लाग म्वाविकशनल कॉप्लाग यहीं बहरान हुई है कोई मोधी की उप्लब्दिया नहीं है देश की उप्लब्दिया इतनी नफरत कब तक पाले रखोगे और उसके कारण देश की सफलताएं देश के अचुबेंट उसको भी कैंसिल करके आप बैठ गया है आदेने अदेग जी राश्पती जी ने विक्सित भारत के रोड मैप पर चर्चा करते हुए आर्थिक पहलों पर विस्तार से चर्चा की अर्थववस्ता की मुल्भूद जो आधार है उसके की बारीकी से चर्चा की गया और भारत की मजबूत अर्थववस्ता को आज पुरी दुनिया सरा रही है पुरी दुनिया उससे प्रभावित है और जो विश्व संकर से गुजर रहा है तब तो उनको और ज्यादा अच्छा लगता है जी च्विंटी समीट के दर सारे देश ने देखा है कि पुरा विश्व भारत के लिए क्या सोता है क्या कहता है और इन सारे दस साल के कारकाल के अनुभव के अधार को आज की मजबूत अर्थ ववस्ता को देखते हुए जिस तेज गती से भारत विकास कर रहा है उसकी बारिक्यों को जानते हुए मैं विश्वात से कहता हूँ और इसलिए मैंने कहा है कि हमारे तीसरे टम्ब है आरत दुनिया की तीसरी बड़ी आर्थिक्ता कर देखा और यह मोदी की गारंटी है मारे अद्धिक जी तो पहले मोका नहीं दिया था अद्धिक जी जब हम दुनिया की तीसरी बड़ी आर्थिक शक्ती बन करके उगरेगे कहते हैं तो हमारे विपक्ष में बेटे कुछ साथी कैसा कुतर्ग देते हैं कैसा कुतर्ग देते हैं वो कहते हैं इसमें क्या है यह तो अपने आप हो जाएगा मेजरा सरकार के भूमी का क्या होती है कि सदन के माध्यम से देश को और विशेश करके देश के युवा मन को बताना चाहता हूँ देश की युवा शक्तियों को बताना चाहता हूँ कि होता कैसे है और सरकार की भूमिका भ्याख होती है आदेने अध्यक जीम दस साल पहले 2014 में फरवरी महिने में जो इंट्रिम बजेट आया था उस समय कौन लोग बैठे थे आपको दो मालूम है देश को भी मालूम है जो दस साल पहले इंट्रिम बजेट आया था उसे पेश करते सबाए उस समय के वित मंत्री ने जो कहा था मैं उसको कोट कर रहा हूँ और एक एक शब्द बड़ा मुल्यवान है जी जब आप लोग कहते हैं कि तो अपने आप तीसरे नमबर पर जा ही जाएगा ऐसा कहते हैं उनको ज़रा समझना चाहिए यह उन्होंने क्या कहा था I now wish to look forward and outline a vision for the future vision for the future पुरे ब्रह्मान के सबसे बड़े अर्थास्त्री बोल रहे था I now wish to look forward and outline a vision for the future आगे कहते हैं I wonder how many have noted the fact that India's economy in terms of the size of its GDP is the 11th largest in the world in 2014 में 11 number पहुँचने पर क्या गवरोगान होता था आज पांच पर पहुँच गए और आपको क्या होगा आज़नी अद्यक जी आज़नी अद्यक जी मैं आगे पढ़ रहा हूं गोगई जी थैंक जी आपने अच्छा कहा हूं मैं आगे पढ़ रहा हूं ध्यान से सुनिये साथियो ध्यान से सुनिये उन्होंने कहा था is the 11th largest in the world बड़ा गवरोग का बात था there are great things in the store हागे वो कह रहा है there are great things in store फिर आगे कहते हैं there is a well argued view that in the next three decades in the next three decades India's nominal GDP will take the country to the third rank after the US and China उस समय ये ब्रह्मान के बड़े अर्थसात्री कह रहे थे हैं कि तीसरे नंबर पर तीस साल में हम पहुंच जाएंगे तीस साल और फिर कहां थे ये मेरा विजन जो मैं बहुट लोग है जो ये ख्याला में रहते हैं वो प्रह्मान के सबसे बड़ी अर्थसात्री आए ये लोग 2014 में कह रहे हैं और विजन क्या देखते हैं तीरे 2044 एने 2024 तक तीसरी अर्थ ववस्ता की बात ये इनकी सोच ये इनकी मर्यादा सपना भी देखने का सामर्थे खोच चुके थे लोगे शंकल तो दूर की बात थी तीस साल का इंतजार करने लिए मेरे देश की ववा पीड़ी कोई कहकर रह गये थे लेकिर हम आज आपके सामने विश्वास से खड़े हैं इस पवित्र सदर में खड़े हैं और मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि तीस साल हम नहीं लगने देंगे यह मोदी की गरंटी है तेरे तीसरे कारकाल में देश दुनिया की तीसरी आर्थी ख़क्ति पन्या कैसे लक्ष रखते दिम कि सोच कहा तक जाना थी दया थी है और आप लोग ग्यारा नंबर पर बड़ा गर्व कर रहे थे अब पांच नंबर पहुचा दिये जी लेकिन अगर ग्यारा पर पहुचने से आपको खुशी होती थी तो पांच नंबर पहुचने पर भी खुशी होती है होनी चाहिए देश पांच नंबर पर पहुचा आपको खुशी होनी चाहिए किस बिमारी में फसे पड़े होती है अधनिया अध्यक जी बाजपा सरकार की काम करने की स्पीड हमारे लक्ष कितने बड़े होते हैं हमारा हौसवा कितना बड़ा होता है वो आज पूरी धुनिया देख रही है अधनिया देख जी एक कवां कहावत है हमारे उत्तर प्रदेश में खास एक कहावत कही जाती है नव दिन चले अधाई कोस और मुझे लगता है कि ये कहावत पूरी तरह कॉंग्रेस को परिभाशी कर देए कि कॉंग्रेस की सुस्तरब्तार का कोई मुकाबला ने था आध्देश में आध्देश में आध्देश में आध्देश में जिस रप्तार से काम हो रहा है कॉंग्रेस सरकार इस घ्रप्तार की कल्पना भी नहीं कर चाती है आध्देश जी आध्देश जी शोहरी गरीबों के लिए हमने गरीबों के लिए चार सो घर हमने गरीबों के लिए आध्देश जी हमने गरीबों के लिए चार करोड घर बनाए और शहरी गरीबों के लिए असी लाग पके मकान शहरी गरीबों के लिए बने अगर कॉंग्रेस की रप्तार से घर बने होते तो क्या हुआ होता बैस का हिसाब लगाता हूँ अगर कॉंग्रेस की जो रप्तार थी उस प्रकार से चला होता है तो सो साल लगते इतना काम करने में सो साल लगते पांच पीडिया घुजर जाती है आदेने अतिक जी दस वर्ष में चालीस हदार किलोमेटर रेल्वेट रेक का इलेक्रिफिकेशन हुआ अगर कॉंग्रेस की रप्तार से देश चलता है इस काम को करने में असी साल लग जाते है एक प्रकारते चार पीडियां गुजर जाती है आदेने अतिक जी हमने सत्रा करोड अधिक गैस कनेक्शन दिये यह मैं दस साल का हिटाप दे रहा हूँ अगर कॉंग्रेस की चाल से चलते तो यह कनेक्शन देने में और साट साल लग जाते तीन पीडियां धुए में खाना पकाते पकाते गुजर जाती है आदेने अतिक जी हमारी सरकार ने सेनिटेशन कबरेज 40 परसंट से 100 परसंट तक पहुंची है अगर कॉंग्रेस की रफ्तार होती है तो यह काम होते होते 60-70 साल और लगते और कम से कम तीन पीडियां गुजर जाती लेकिन गारंटी नहीं होता को नहीं होता है आदर निर्थिक जी कॉंग्रेस की जो मानसिकता है जिसका देश को बहुत बुक्सान हुआ है कॉंग्रेस ने देश के सामर्थ पर कभी भी विश्वास नहीं किया वे अपने आपको शासक मानते रहे और जनता जनारदन को हमेशा कब उन्तर आखते गए छोटा आखते गए आदर नियतिक जी देश के नागरिकों के लिए कैसा सोचते थे मैं जानता हूँ मैं नाम बोड़ते हूँ उनको जरा चुबन होगी लेकिन 15 अगस्त लाल की ले से प्रदान मंत्री नहरू ने जो कहा था वो मैं जरा पढ़ता हूँ लाल के लिए से भारत के प्रथम प्रदान मंत्री ने जो कहा था वो पढ़ रहा हूँ नहरू जी ने उन्हें ने कहा था हिंदुस्तान में काफी महनत करने की आदत आम तोर से नहीं है हम इतना काम नहीं करते जितना की ईरोप वाले या जपान वाले या चीन वाले या रूस वाले या अमेरिका वाले करते हैं यह नहरू जी लाल के लिए से बोल रहा है यह नह समझिये यहां ना समझेए कि वग यहां ना समझेए कि वग कौमे यह ना समझेए कि वग कौमे कोई जादू से खुशाल हो गई वो मैनत से हुई है और अक्ल से हुई है यह उनको सर्टिपिकेट दे रहे है भारत के लोगों को नीशा दिखा रहे है यानि यानि नहरू जी यानि नहरू जी की भारतियों के प्रति सोच थी कि भारतिया आलसी है नहरू जी की भारतियों के लिए सोच थी के बारतिया कमक्र के लोग होते हैं और आदनी अद्धक जी इंद्राजी की सोच भी उससे ज़्यादा अलग नहीं थी इंद्राजी ने जो लाल के लिए से लाल किले से 15 अगस को कहा था लाल किले से 15 अगस को इंद्राजी ने कहा था दुर्भाग्यवश हमारी आदत ये है कि जब कोई शुब काम पूरा होने तो होता है तो हम आत्मत तुरुष्टी की भावना से गस्त हो जाते हैं और जब कोई कठिनाई आ जाती है तो हम नाउमीद हो जाते हैं कभी कभी तो ऐसा लगने लगता है कि पूरे राष्ट ने ही पराज भावना को अपना लिया है आज कॉंग्रेस के लोगों कर देखतर के लगता है कि इंद्रा जी बले देश के लोगों का आकलन सही ने कर पाई लेकिन कॉंग्रेस का एकदम सटी कालोग आकलन होना कि आख कॉंग्रेस के शाही परिवार के लोग मेरे देश के लोगों को ऐसा ही समझते थे कि भी से ऐसे ही चोई और आज भी आज भी वही सोच देखने को मिलती है मानिय अद्यक जी कॉंग्रेस का विश्वाद हमेशा शुर्यपे परिवार पर रहा है एक परिवार के आगे वो न कुछ सोच सकते हैं न कुछ देख सकते हैं कुछ दिन पहले बानुमती का कुनवा जोड़ा लेकिन फिर एकला चलो रेट करने लग गए कॉंग्रेस के लोगों ने नया नया मोर्टर मेकेनिक का काम सीखा है और इसलिए एलाइन्मेंट क्या होता है उसका ज्याम तो हो गया होगा लेकिन मैं देख रहा हूँ है अलाइन्स का ही अलाइन्मेंट बिकड़ गया इनको अपने इस कुनवे में अगर एक दूसरे पर विश्वास नहीं है तो यह लोग देश पर विश्वास कैसे करेंगे है आदेन्य अत्यक जी हमें देश के सामर्थे पर भरोसा है हमें लोगों की शक्ति पर भरोसा है आदेन्य अत्यक जी देश की जन्ता ने हमें जब पहली बार सेवा करने का आउसर दिया तो हमने पहले कारकाल में यूपिये के समय के जो गड़े थे वो गड़े भरने में हमारा कापी समय और शक्ति लगी हम पहले कारकाल में वो गड़े भरते रहे हमने दूसरे कारकाल में नए भारत की नीव रखी और तीसरे कारकाल में हम विक्सित भारत को ये मिरमान को नई प्रफी देए आदेनिय अद्द्दी पहले कारकाल में हमने स्वच्च भारत उज्वला आईशमान आईशमान भारत बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ उसी प्रकार से सुगम्य भारत डीजिटल लिनिया ऐसे कितने ही जनहित के कामों को अभियान का स्वरूप दे करके आगे बढ़ाए टैक्स व्यवस्ता आसान हो इसके लिए जीएस्टी जैसे निर्णा लिए और हमारे इन कामों को देख करके जनता ने भरपूर समर्थन दिया जनता ने बहुत आशिरवाद दिये पहले से भी जादा आशिरवाद दिये और हम हमारा दूसरा कारकाल पारंभ हुआ दूसरा कारकाल संकल्पों और वच्चनों की पूर्ती का कारकाल रहा हुआ है जिम उपलब्दियों का देश लंबे समय से इंतजार कर रहा था वो सारे काम हमने दूसरे कारकाल में हम सबने हम सबने तिन सो सक्तर खतम हुएते हुए देखा इनी मान्य सांसदों के आँखों के सामने और उनके बोड की ताकत से तिन सो सब्तर गया नारी शक्ति बंदन अधिनियम ये जूसरे कारकाल में तानुम बना आधिनिय देख जी अंतरिक से लेकर के ओलेंपिक तक ससक्त रेबलों से संसद तक नारी शक्ति के सामर्थ की गोंजित ने ये नारी शक्ति के ससक्ति करण को आज देश ने देखा है आधिनिय देख जी उत्तर से दक्षिन तक पूरब से पस्चिन तक लोगों ने बसकों से अटकी भटकी लटकी योजनाओं को समय बद्द तरीके से पूरे होते होते हैं आधिनिय देख जी अंग्रेजी साजन के पूरारे दंद प्रधान कानूनों से हम जान के नेता बोल रहे हैं आपको प्लीज आप समझाई जब्याद के नेता बोल रहे हैं आपको मैंने सब को प्रयाब्सनी असर दिया था ये तरीकाग गलत है यह में मर्यादा बनागे रखना पड़ेगा प्लीज बेटे-बेटे कोई टिप्टी नि करेगा प्लीज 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 नो गलत तरीका गलत तरीका मानि प्रदामंती जी यह तरीका है कि आपका प्लीज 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 आधनिय अध्यक जी अंग्रे जी शाथन के पुराने कानून जो दंड प्रदान थे उन दंड प्रदानों से के कानूनों से हट करके हमने न्याई सहीता तक प्रदान हमारी सरकार ने सेंकड़ों ऐसे कानूनों को समाप्त किया जो अप्रासंगी हो गए थे सरकार ने 40,000 से जानदा कंप्लाइंसिस खटम कर दिये अधनिय द्रदाइग जी भारत ने अम्रद भारत और नमोद भारत प्रेनों से भविष्य के उन्नति के सपने के खादरिय अधन जी देश के गाउं गाउं ने देश के कोटी कोटी जड़ों ने बिक्सित भारत के संकर प्रियात्रा देखी है और सेचुरेशन के पीछे कितनी महनत की जाती है उसके हग की चीज़ों को मिले उसके दर्वाजे दस्तक दे करके देने का प्रियास देश पहली बार देख रहा है अधने देग्जी भगवान राम अधने देग्जी भगवान राम न सिर्फ अपने घर लोटे बलकि एक ऐसे मंदिर का नर्माण हुआ जो भारत की महान सासुदिक परंपरा को नई उर्जा देता रहेगा अधने अधने देग्जी अब हमारी सरकार का तीसरा कारकाल भी बहुत दूर नहीं है जादा से जादा सो सवा सो दिन बाकी अर अपकी बार तुरा देश कह रहा है अपकी बार हर्गेजी भी कह रहे है लेकिन अधने जीए मैं आम तोर पर यह आंकड़े आंकड़े के चक्र में नहीं पड़ता हूँ लेकिन मैं देख रहा हूँ देश का मिजाच एंडिये को चार सो पार करपा ही के रहेगा लेकिन भारतिये जनता पार्टी को तीन सो सत्तर सीट अबच से देगा पीजेपी को तीन सो सत्तर सीट और एंडिये को चार सो पार सभा की कारवाई इस विशे की समातिक तक बढ़ा दी जाए अधिने दिग जी हमारा तीसरा कारकाल बहुत बड़े फैंसलों का होगा मैंने लाल के लिए से कहा था तीसरा कारकाल अगले एक हजार वर्षों के लिए एक मजबूत नीव रखने का कारकाल अधिने अधिक जी मैं भारत वास्वियों के लिए उनके भविश्य के लिए बहुत ही विश्वास से भरा हुआ है मेरा देश के 140 करोड नागिकों के सामर्थे पर अपार भरोसा है मेरा बहुत विश्वास है दस वर्षों में 25 करोड लोग गरिवी से बहार आएं ये सामर्थ लिहाता है अधनियत जी मैंने हमेशा कहा है कि गरीब को अगर साधन मिले गरीब को अगर साउसाधन मिले गरीब को अगर स्वाभिबान मिले तो हमारा गरीब गरीबी को परास्त करने का सामर्थ लिए और हमने को रास्ता चुना और मेरे गरीब भाईयों ने गरीबी को परास्त करके दिखाया है और इसी सोच के साथ हमने गरीब को साधन दिये संसाधन दिये सम्मान दिया स्वाभिमान दिया पचास करोड गरीबों के पास आज बैंक खाता है चार करोड गरीबों के पास पक्का घर है और उसके स्वाभिमान को एक नया सामर्थ देता है ग्यारा करोड से अधिक परिवारों को पीने का शुद्ध जल पानी नल से पच्पन करोड से दिक गरीबों को आईशमान भारत काड मिला है भर में कोई भी बिमारी आ जाए उस बिमारी के काम फिर से वो गरीबी के तरब लोड़क न जाए उसको भरोसा है कितनी भी बिमारी क्यों आ जाए मोधी बैठा है असी करोड लोगों को मुप्त अनाज की सुविधा दी गई है आधनी अधनी अध्यजी मोधी ने उनको पूछा जिनको पहले कोई पूछता तक नहीं था देश में पहली बार रेहडी पट्री वाले साथ्यों के बारे मैं सोचा गया पीम स्वानी दी योजना से आज वो ब्याज के चक्कर से बहार निकले बैंक से पैसे लेकर अपने कारोबार को बरा रहे हैं देश में पहली बार हाथ का हुनर जिनका सामर्त है जो राश्ट का निर्मान भी करते हैं ऐसे मेरे विश्वकर्मा साथ्यों के बारे में सोचा गया उनको अधुनिक टूर अधुनिक ट्रेनिंग पैसों की मदर विश्वक मार्केट उनके लिए खुल जाए यह मेरे विश्वकर्मा भाईयों के लिए हमें का देश में पहली बार PBTG यानि जन जातियों में भी अतीप पीछडे जो हमारे भाई बेहने संख्या बहुत कम है बोट के हिसाब से किसी को नजर नहीं जाती हम बोट से परे हैं हम दिलों से जुड़े हैं और इसलिए इसलिए PBTG जातियों के लिए PM जन्मन योजना बना करके उनके कल्यार का मिशन मोड में काम उठाया है इतना ही नहीं सरहत के जो गाउं थे जिनको आखरी गाउं करके छोड़ दिया गया था हमने वो आखरी गाउं को पहला गाउं बना करके विकास की पुरी दिशा बतने मैं जब बार बार मिलेट्स की वकालत करता हूं मिलेट्स की दुनिया के अंदर जाकर के चर्चा करता हूं जी ट्वेंटी के देशा को साथ लोकों के सामने गर्व के साथ मिलेट्स प्रवस्ता हूं उसके पीशे मेरे दिल में तीन करोर से जादा मेरे छोटे किसान हैं जो मिलेट्स की खेती यरते हैं इंता कल्यान इससे हम जुड़े हुए आधंक अधेखञ जी मैं टो वोकल। और लोकल की बात करता हूं जो मैं मेकिन इंडिया की बात करता हूं तब मैं करोरो ग्र हुद्यों लग हुद्यों कितिर हुद्यों उससे जुड़े हुए मेरे लाखों परिवार्ण के साथ उनके कल्यान के लिए सब्सक्रास आदेनिया देंजी खादी कॉंग्रेस पार्टिन दोसको भुला दिया सरकारों ने भुला दिया आज मैं खादी के ताकट देने पर शबलता प्रोग आगे बढ़ा हूं क्योंकि खादी के साथ हैंडलूम के साथ करोडों गुंकरों की जिंद भी लगिए हैं तो उनके कल्यार को देखते हैं आदेनिय अद्देग जी हमारी सरकार हर कौने में गरीबी को निकालने के लिए गरीब को सम्रुद्ध बनाने के लिए अनेक इबित प्रयासों को कर रही हैं जीन के लिए बोट बैंकी था उनके लिए उनका कल्यान संभव नहीं था हमारे लिए उनका कल्यान राष्ट का कल्यार है और इसलिए हम उसी राष्टे पर चल पर हादियने दिख जी कॉंग्रेस पार्टी ने यूपिये सरकार ने OBC समुदाय के साथ भी कोई न्याइन नहीं किया अन्याइ किया इन लोगों ने OBC नेताओं का अपमान करने में कोई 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 कसन नहीं छोड़ी है कुछ दिन पहले जब करपुरी ठाकोर जी को भारत रत ने दिया लेकिन याग करिये उस करपुरी ठाकोर अतीप पिछडे सबाज से OBC सबाज के उस महापुरूस के साथ क्या वहवार हुआ था किस प्रकार से उनके असब जुल्म के 1970 में बिहार के मुख्यमंत्री बने उनको पत से हटाने गले कैसे कैसे खेल खेले गए थे उनकी सरकार अस्थिर करने के लिए क्या कुछ नहीं किया गया था आदिने देख जी कॉंग्रेस को अतीप पिछड़ व्यक्ति बरदास्त नहीं हुआ था 1987 में जब कॉंग्रेस के पास पूरे देश में उनका जंडा फारता था सत्ता ही सत्ता थी कब उन्होंने करपुरी ठाकुर को प्रती पस्कें वेता के रुपे स्विकार करने से बना कर दिया और कारण क्या दिया वो समिधान समिधान का सम्मान नहीं कर सकते जीस करपुरी ठाकुर ने पुरा जीवन लोगतंत्र के सिधांतों के लिए समिधान की मर्यादाओं के लिए खपा दिया उनका अपमान करने का काम कॉंग्रेस पार्टी ने किया था आधनिया देग जी आधनिया देग जी कॉंग्रेस के हमारे साथियों को आजकल इस पार बहुत चिंता जताते हैं कि सरकार में OBC कितने लोग हैं कितने पत्पर कहां उसके हिसाब किताब करकर रहते हैं देकि मैं हरान हूँ उनको इतना सबसे बड़ा OBC नजन नहीं आता है आधनिया देग जी जरा मैं यह दुनिया भर की चीजे करते हैं कि मैं कहना चाहता हूँ यह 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 यूपिये के समाएं एक एक्स्ट्रा कॉंस्टिटुशनल बॉडी बनाए गई थी जिसके सामने सरकार की कुछ नहीं चलती थी नेशनल एडवाजरी काउंसिल जरा कोई निकाल करके देखें इसमें क्या कोई OBC था क्या जरा निकाल करके देखिए इतने बड़ी बड़ी पावर भूल पाड़ी बनाए थी और वो तो आपएंट कर रहे थे अधनिय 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 जी पिछले दर दस वरसों में नारी शक्ति के ससक्तिकरन को ले करके अनेक बीद कदम उखाए गए नारी के नेत्रुक में समाज के ससक्तिकरन पर काम किया गया है अधनिय दिग जी अब देश की बेटी हिंदुस्तान में कोई ऐसा सेक्टर नहीं है जहां देश की बेटियों के लिए दर्वाजे बंद हो आज हमारे देश की बेटियां फाइटर जैट भी उड़ा रही है और हमारे देश की सीमाओं को भी सुरक्षित रखाई है आधनिय अध्यक्षमोदे ग्रामीन वबस्ता अर्थ वबस्ता हमारी है विमन सेल्फ हेल्फ ग्रूप दस करोड बहने जुड़ी है और आर्थिक ग्रामीन अर्थ वबस्ता को वो नई ताकत दे रही है और में आज खुशी है कि इन प्रयासों का परणाम है कि आज करीब करीब एक करोड लगपती दीदी और जब मेरी उनसे बात होती है उनका आत्म विश्वाथ देखता हूं मेरा पक्ता विश्वाथ हम जिस तरह आगे बढ़ रहे हैं आने वाले हमारे कारकाल में तीन करोड लगपती दीदी हमारे देश के अंदर देखें अब कल्पना कर सकते गाउं के अर्थ वोस्ता कि कितना बड़ाव हो जाएगा आधरी ने अदर जी हमारे देश में बेटियों के समझ जो पहले सोच थी समाज की घर में गुश गई थी दिमाग में भी गुश गई थी आज वो सोच कितनी तीजी से बदल रही है थोड़ा सा बारी किसे देखेंगे उधर में पता चलेगा कितना बड़ा सुखत बदलावा रहा है पहले अगर बेटी का जन्म होता था चर्चा होती थी अरे खर्चा कैसे उठाएंगे इसको कैसे पढाएंगे इसके आगे की जिन्दी का एक प्रकार से कोई बोज है असी चर्चा भुआ करते spray हाज बेटी पैदा हिती है तो पूछा जाता है अरे शुकनया सम्रुद्य पहले सवाल होता था प्रेगनेंट होने पर नोकरी नहीं कर पाऊगी पहले ये बात होती थी प्रेगनेंट होने पर नोकरी नहीं कर पाऊगी आज कहा जाता है 26 हपते की पेड़ लीव और बाद में भी अगर चाहिए मिलेगी ये बढ़ला होता है पहले समाज में सवाल होते थे कि महिला होकर नोकरी क्यों करना चाहती हो क्या पती कि सेलेजी कम पढ़ रही ऐसे सवाल होते थे आज लोग पूछ रहे है मडम आपका जो स्टार्ट अप है न बहुत प्रगति कर रहा है क्या मुझे नोकरी मिलेगी ये बढ़ला आगरी अद्दर जी एक जमाई था जब सवाल पूछा जाता था कि बेटी की उम्र भढ़ रही है शादी कब करूँ बेटी की उम्र भढ़ रही है शादी कब करोड़े आज पूछा जाता है बेटी परस्नल और प्रोफर्शनल दोनों कामों को संतुलित कितना बढ़िया करती हो कैसे करती हो अधर्णी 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 जी एक समय था घर में कहा जाता था कि घर के मालिक घर पर है कि नहीं है अधर्णी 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 अधर यह बड़लाव अमरुतकार में विच्षिद भारत का हमारा जो संकल्ब हने है इसकी एक बहुत बड़ी शक्ति के रुपर उपरने वाला है और मैं उस शक्ति के दर्शन कर पा रहा हूँ आदर ने देखने होता है किसानों के लिए आंसू भाने की आदध मैंने बहुत देखी है किसानों के साथ कैसा कैसा विश्वास गात किया गया है यह देश ने देखा है कॉंग्रेज के समय कि कृष्षी के लिए कूल वार्सिक बजट होता था पट्चीस जार करोबी आदर ने देख जी हमारी सरकार का बजट है समा लाग करोड रूप्या का धान और गेहूं किसानों से खरीदा था हमने दस वर्स में करिप अठारा लाग करोड का धान योगा कॉंग्रेज सरकार ने दलहन और तिलहन की खरीदी नाम कमात्र कभी कहीं की ओ तो की हो हमने सबा लाग करोड वे से विय अदिक का दलहन और तिलहन की जीचेना हमारे कॉंग्रेस ते साथियों ने पीएम किसान सम्मान निदिकम बड़ा हुजाया और जब मैंने मेरी पहले टम में यह उजना शुरू की थी तो मुझे आध है कि जूठा नेरेटूब की जो फैशन चल पड़ी है गाउं में जाके कहा जाता था कि देखिए यह मुदी के पैसे मत लेना यह चुनाव एक बार जीद गया तो सारे पैसे ब्याद समेट तुमसे वापिस बागेंगा ऐसा जूठा लाए गया था किसानों को इतना मुरग बनाने की कोशिश की गई थी आधनिय अधनिय अधनिय जी पी-एम किसान सम्मान निधी दो लाग असी हजार करोड रुपिये पी-एम फसल भी मायोजना तीस हजार रुपिया का प्रिम्या और उसके सामने देड़ लाग करोड रुपिये मेरे किसान भाई जादों के कॉंग्रेस ने अपने साहसन काल में कभी मी मच्वारे पशुपालक की तो नामों निशान नहीं था उनके काम में पहली बार इस देश में मच्वारों के लिए अलग मंत्रा ले बना पशुपालन के लिए अलग मंत्रा ले बना पहली बार पशुपालक को मच्वारों को किसान क्रेडिक कार दिया गया ताकि कम व्याद से उसके बैंड से पैसा मिल सके तो अपना कारोबार बढ़ा सके किसानरों और मचुवारों ये तिंता सिर्फ जानवरों के नहीं होती है जिन्दिके का महत्वपन हिस्सा है आर्थिक चक्र को चलाने में इन पशों के अभी बहुत बड़ी भूमिका होती है हमने फूट एंड माउथ डिसीस उससे भारे पशों को बचाने के लिए पच्चास करोड से जादा ठीके लगाये है पहले कभी फोटाने के आज भारत में युवाओं के लिए जितने नए आउसर बने है ये पहले कभी नहीं बने है आज पूरी वोकेबलरी बदल गई है शब्द पूरे जो पहले के भी सुनने को नहीं बलते थे वो बोलचान के सहज दुनिया में शब्द आ चुके है आज चारों तरफ स्टार्ट अप्स की बुंज है इनिकोंस चर्चा में है आज डिजिटल क्रियेटर्स एक बहुत बड की चर्चा हो रही है यह युवाओं के जुबान पर यह नए भारत की नए वोकेबलरी है यह नए आर्थिक सामराज्यकी नए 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 परिवेश है नए पहचान है यह सेक्टर युवाओं के लिए रोजगार के लाखों नए अवसर बना रहे हैं 2014 से पहले डिजिटल एकोनोमी की साइश ना के बराबर बहुत ज़्यादा उसकी तर्चा भी नहीं थी आज भारत दुनिया की डिजिटल एकोनोमी है अग्रणी है लाखों युवा इससे जुड़े हैं और आने वाले समय में यह डिजिटल एंडिया मुव्मेंट जो है वो देश के नौजवानों के लिए अनेक अनेक अउसर अनेक अनेक रोजगार अनेक अनेक प्रोफेशन्स के लिए अउसर लेकर के आने वाला है आज भारत मेडिन इंडिया फोन दुनिया में पहुंच रहे हैं दुनिया में हम नमबर दो बन रहे हैं और एक तरब सस्ता मोबाइल प्राप्त हुआ है और दूसरी तरफ सस्ता डेटा इन दोनों ने एक बहुत बड़ा revolution लाया देश में और दुनिया में हम जिस कीमत में आज हमारे नवजवानों को ये प्राप्पर करवा रहा है सबसे कम कीमत में करवा रहा है और वे कारण बना है हाज बड़िनिया भ्यान record manufacturing record export जाद देश देख रहा है आदेणक जी ये सारे काम हमारे नवजवानों के लिए सबसे जादा रोजगार लाने वाले काम है सबसे जादा रोजगार देख आउस्थ वादा के लिए आदेणक दिन नहोता है दस वर्स में tourism sector में अभूत पुर्व उच्छा लाया है हमारे देश में ये growth और tourism sector ऐसा है जिसमें कम से कम पुंजी निवेश में अधिक से अधिक लोगों को रोजगार देने वाला उसर है और सामाने से सामाने व्यक्ति को भी ये रोजगार देने वाला उसर है स्वर रोजगार की सबसे ज़्यादा संभावना है वाला tourism खेत्र है देस वर्ष में एरपोर्ट दोगु ने बने भारत सिरफ एरपोर्ट बने है साने भारत दुनिया का तीसरा बड़ा domestic aviation sector बड़ा हम सब को खुशी होनी चाहिए भारत की जो एरलाइन कमपनिया है उन्होंने एक हजार नए एरक्राप के ओर्डर दिये एक हजाम नए एरक्राप और जब इतने सारे हवाई जहाज अपरेट होंगे सारे एरपोर्ट कितने धंधंते होंगे कितने पाइलोट्स की जुरूपर रहे कितने हमें क्रू मेंबर चाहिए कितने एंजीनियर ये कितने ग्राउंड सर्विस के लिए लोग चाहिए हैं याने रोजगारी के एक नए नए छेत्र खुलते जा रहे हैं एविशन सेक्टर भारत के लिए एक बहुत बड़ा नया आउसर बन करका है आधरनिय अधर जी हमारी कोशिस नहीं है कि एकानोमी को हम फॉर्मलाइज करने की जिशा में मजबूती से कदों थाए युआँ को नोकरी भी मिले सोशल सिकूरिटी भी मिले इन दोनों को ले करके और आपने जिन बातों के अधार पर हम निरने करते हैं और देश पे भी माना जाता है वो एक होता है डाटा एपी एफो का एपी एफो में जो रेजिश्टन होता है दस साल में करीब अठारा करोड नए सक्थाई बराए और वो तो शीजा पैसों से जुड़ा केल होता है उसे भेवजी नाम नहीं होते हैं मुद्रा लोन पाले वालों में आट करोड लोग ऐसे हैं जिन्होंने जीवन में पहली बार कारोबार अपना शुरू किया है और जब मुद्रा लोन लेता है तो खुद रोजगरी पाता है एक या दो और लोगों को भी रोजगरी देता है तो उसका काम ऐसा हुटता है हमने लाखों स्ट्रीट वेंडर्स को सपोर्ट किया है दस करोण महिलाए ऐसे जी से जुड़ी जैसा मैंने का एक लाख लगपती दीदी एक करोड यह अपने आप में बहुत और मैंने जैसे कहां हम तीन करोड के कार्गर को आदरीने अद्दक ज चौदा से पहले के दस वर्सों में इंफ्रास्टेक्टर के निर्माड में करीब करीब बारा लाग करोड का बजेट था दस सान में बारा लाग करोड बीते दस वर्सों में इंफ्रास्टेक्टर निर्माड के अंदर बजेट चवालीस लाग करोड 44 लेक करोड रोजगार कैसे बढ़ते हैं इससे समय जाता है आदे ने देख जी इस राशी से जितनी बड़ा मातला में काम हुआ है उसके काण इतने लोकों को रोजी रोटी मिलिये इसका आप अंदाज कर सकते हैं हम भारत को manufacturing का research का innovation का hub बने ओ दिशा में देश की युवाशक्ति को प्रोटसाइद कर रहे हैं व्यवस्ताइं विक्सित कर रहे हैं आर्थिक मदद के योज़ाएं बना रहे हैं आदे ने देख जी energy के खेत्र में हमें बेशा dependent रहे हैं energy के सेक्टर में हमें आत्मंदिर पर होने की दिशा में बहुत कुछ करने की आवशक्ता है और हमारी कोशिश है green energy की तरफ hydrogen को लेकर के हम बहुत बड़ी मात्रा में आगे बढ़ रहे हैं उसमें अभीत पुरुवन वेश उसी प्रगार के दूसरा खेत्र है जिसमें भारत को लीड लेनी होगी वह है सेमी कंड़क्टर पिछली सरकारों ने जितने प्रयास किये प्रयास किये लेकिन सभलता नहीं बहुत अब हम जिस्तिति में पहुंचे हैं मैं विश्वास से कहता हूं कि हमारे तीन दसक खराब भले हो गए ले कांटुबिशन करेगा इन सारे कारणों से अधरनिय अधिक जी क्वालिटी जॉब सी संभावनाएं बहुत बरने वाली हैं और जिसके कारण समाज में जैसे जैसे हमने एक अलग स्कील मिनिस्टी बनाई उसके पीछे ही तो यह है कि देश के नवजवानों को हूनर मिले और हम इंडिस्टी 4.0 उसके लिए मैंट पावर को तैयार करते हुए आगे बढ़ने की दिसामें काम करें आदेनिय अधिक जी यहां महंगाई को लेकर के काफी कुछ बाते की गही है मैं जुरूर चाहूंगा कि देश के सामने कुछ सचाई यानी चाहिए इत्याद गवा है ज जब भी कॉंग्रेस आती है महंगाई लाती है मैं कुछ वक्ते भी इस सदर्ण में आज कहना चाहता हूँ और किसी की अलोचना करने के लिए नहीं कह रहा हूँ लेकिन हो सकता है कि हमारी बात जो समझने पाते हैं वो अपने लोगों की बात को समझने का प्रयास करेंगे कहा गया था कभी और किसे ने कहा था वह मैं बाद में कहूंगा हर चीज की किमत बढ़ जाने की वज़ा से मुसिबत फैली है आम जुनता उनमें फसी है यह statement of fact किसका है यह कहा था हमारे पंडित नहरुजी ने लाल किले से कहा था उस समय हर चीज की किमत बढ़ जाने की वज़़ा से मुसिबत फैली है आम जुनता उनमें फसी है यह उस समय की बात है उन्हें ने माना खलाल की रेज़ा चारों तरब महंगाई बढ़ी है अब इस वक्त के दस साल के बाद नहरुजी के इस वक्त के दस साल के बाद एक और वक्त का कोट आपके सामने रखता है आप लोग आजकल भी कुछ दिक्कतों में है परेशानियों में है महंगाई की वज़े से कुछ तो लाचारी है पूरी तोर से काबू की बात नहीं हो पा रही हमारे इस समय में हाला कि वो काबू में आएगी दस साल के बाद भी महंगाई के आही यीद कहे गए थे और ये किस ने कहा था फिर से ये नहरुजी ने कहा था उन्हीक के कारकाल बहिए तब देश का प्यम रहते हुन्होंने बारा साल हो चुके थे लेकि हर बार महंगाई कंट्रोल में नहीं आ रही हैं मेंगाई के काण आपको मुसिवत हो रही है इसी के गीत गाते रहे थे आधने अधर जी अब मैं एक और भाशन का हिसा पड़ रहा हूं जब देश आगे बढ़ता है तो कुछ हद तक किमते भी बढ़ती है हमको ये भी देखना है कि जो भी आवशक वस्तु है उनकी कीमत को कै कैसे था में ये किस ने कहा था इंदरा गांदी जी ने कहा था 1974 में 1974 में जब देश में सारे तुना ने दर्वाय जे ताले लगा दिये तो लोकों को जैलमा बंद कर दिया था तीस परसंट बेंगाई थी तीस परसंट आदेंडी अब्देक जी अपने भाषार में हां तक कहा गया था क्या कहा था आप चोंग जाएंगे उन्होंने कहा था अगर जमिन न हो यहने कुछ पैदावर के लिए जमिन न हो तो अपने गमले और कनस्तर में सब्जी उगालें ये इसी सलाएं उच्छे पत पर बैठे हुई लेक दिया करते थे जब देश में देश में महंगाई को लेकर के दो गाने सुपर हीट हुए थे हमारी देश में घर-घर गाये जाते थे एक महंगाई मार गई और दूसरा महंगाई दायन खाये जा और ये दोनों गाने Congress के सासन काल में आये आधन यद्द्द जी UP के सासन काल में महेंगाई डबल डिजिट में थी डबल डिजिट में महेंगाई थी इसको नकार नहीं सकते है और UP का सरकार का तर्प क्या था जी और संबेदन सिलता ये कहा गया था कि महंगी आईस्क्रीम खा सकते हो तो महंगाई का रोना क्यों रो रहे हो ये कहा दया था ये कहा दया था जब भी कॉंग्रेस आये उसने महंगाई को ही मजबुट किया हादम नियतिक जी हमारी सरकार ने महंगाई को लगाताम नियंतरण में रखा है दो दो युद्ध के बावजूद और सो साल में आए सबसे बड़े संकट के बावजूद मेंगाई नियंत्रन में है और हम कर पाए है अधनियत देख जी यहां पर अधनियत गुसा व्यक्त किया गया जितना हो से का उतने पठेर सब्द में गुसा व्यक्त किया गया उनका दर्द मैं समझता हूं उनकी मुसीबत और ये गुसा मैं समझता हूं क्योंकि तीर निशाने पर लगा है बस्टा चार पर एजन्सिया एक्सल ले रही है उसको लेकर भी इतना गुसा क्या क्या शब्दों का प्रयोग किया जा रहा है अधिन अधिक जी 10 साल पहले हमारे सदन में पार्लमेंट में क्या चर्चा होती थी सदन का पूरा समय गोटालों की चर्चा पर जाता था बस्टा चार की चर्चा पर जाता था लगातार एक्षन की डिमांड होती थी सदन यही मांग करता है तख़दा एक्षन लो एक्षन लो एक्षन लो वो कालखंदेश ने देखा है चारों तरफ ब्रस्टाचार की ख़बर रोजर ब्रदा और आज जब ब्रस्टाचारियों पर एक्षन लिया जा रहा है तो लोग उनका समर्तन में हंगामा करते हैं आधनिय देजी इनके समय में एजन्सियों का सिर्फ और सिर्फ राजनिति गुपियों के लिए गुपियों किया जाता था बागी उनको कोई काम करने नहीं दिया जाता था अब आप देखिए उनके काल खेंबे क्या हुआ प्येमेले एक के तहट हमने पहले के मुकामले दो गुने से अधिक केस दर्ज गिये हैं कांग्रेस के समय में इडी ने पांच हजार करोड रूपिये के संपत्ति जब्त की हमारे कारकाल में इडी ने एक लाग करोड रूपिये के संपत्ति जब्त की देश का दूटा हुआ माल देना ही पड़ेगा और चीन का इतना सारा माल पकड़ा जाता हो नोटों के डेर पकड़ी आते हो और अधिर बाबु तो बंगाल से आते हैं देखे हैं नोटों के डेर होना ने तो किस किस के घर में से पकड़ी जाते हैं किस किस राज्यों में पकड़ी जाते थे ये देश देश ये नोटों के डेर डेक डेकर के चौक गया है लेकिन अब जन्ता को आप मुरग नहीं बना सकते हैं, जन्ता देख रही है कि किस प्रकार से UPA सरकार में जो प्रस्टाचार की बाते होती थी, उसका टोटल 10-15 लाथ करोड करहा है, चर्चा होती थी हमने लाखो करोड की घोटाले तो अटकाएं, लेकिन उन सारे पैसों को गरीबों के काम लगा दिया, गरीबों के खल्यान के लिए अब विच्वालियों के लिए गरीबों को लूटना बहुत मुश्किल हो गया है, दारेक बेनिफिट ट्रांसफर जंदन एकाउं, आधार, मोबाईल, उसकी ताकत पहचानी है, तीस लाख करोड रुपय से ज़्यादा रकम हमें लोगों के खाते पे सीधी पहुंचा है, अगर कॉंगरेस के प्रधान मंत्री ने कहा था, कि एक रुपया भेजते हैं, पंदरा पैसे पहुंचते हैं, अगर जो तीस लाख भेजे हैं, अगर उनका जमाना होता, तो कितना रुपया कहां चला जाता है, इसका हिसाब लगाईए, पंदरा परसांट बुष्किल से लोगों के पास पहुंचता, बागी सब कहां चला जाता, हादिनिय अद्यक जी, हमने दस करोड फरजी नाम हटाए हैं, अभी लोग पूतन पहले इतना आकड़ा था क्यों कम हुआ, आपने ऐसी व्रवता बनाई थी, जिस बेटी का जन्म नहीं हुआ, जन्म नहीं हुआ, उसको आपके यहां से विद्वा पेंशन जाते थे, और ऐसे सरकारी योधनाओं को मारने के जो रास्ते थे न, दस करोड फरजी नाम बंद की है, यह जो परिशानी है न, इन चीज़ों की है, कि रोज मर्रा की काय उनकी बंद हो गई है, अधर नियत्यक जी, हमने यह फरजी नामों को हटाने से करीब करीब तीन लाग करोड र चाहे, देश के टैस्क में रखा, पाई पाई, बचाना और सही काम में लगा, इसके लिए हमने जीवन खापा रख रहे हैं, अधर नियत्यक जी, सभी राजनितिक दलों को भी सोचने की ज़रूत है, और समाज में भी जो लोग बैठे हूं, उनको देखने की ज़रूत है, कोई अगर चोरी करता था, किसी की कॉपी करता था, तो वो भी दस दिन तक अपना मूँ की से कोई दिखाता नहीं था, आज जो ब्रस्टाचार के आरोप जिन पर सिद्ध हो चुके हैं, जो जेलों मैं समय निकाल करके परोल पर आए, आज वासिंग मशीन से भी बड़ा देप में लेकर के महिमा मंदन कर रहे हैं इसे चोरों का, सारवजनिक जीवन में, कहां ले जाना चाहते हो देश्मतों, जो सजा हो चुकी है, मैं ये तो समझता हूँ, कि आरोप जो है, उनके लिए तो आप जोच सकते हैं, लेकिन जो गुनासित हो चुका है, जो सजा काट रहे हैं, ऐसे लोगों का महिमा मंदन करते हो आप, कौन सा कल्चारों देश की अभावी पीड़ी को, क्या पेमा देना चाहते हो आप, कौन सा रास्ते हो, ऐसी कौन से आपकी मच्बूरी है, और ऐसे लोगों का महिमा मंदर किया जा रहा है उनको महान बताए जा रहा है जहां सम्मिधान का राज है जहां लोग कंत्र है मानिय दजी ऐसी बाते बलंबी नहीं चल सकती है यह लोग लिख करके रखें जो महिमा मंदर का काम चल रहा है उनका वो अपने ही खात में की चिठी पे सिगनेचर कर रहे हैं लोग आज़े देख जी जांच करना की एजेंसियों का काम है एजेंसिया स्वतंत्र होती है और समिधान ने उनको स्वतंत्र रखा हुआ है और जज़ करने का काम नयाद इसका है और वो अपना काम कर रहे है और अद्देग जी मैं इस पवित्र सदन में फिर से दोहराना चाहूंगा जिसको जितना जुल्म मुझ पर करना है कर ले मेरी ब्रस्टा चार के खिलाब लड़ाई चलती रहे हैं जिसने देश को लूटा है उनको लोटाना पड़े हैं जिनोंने देश को लूटा है उनको लोटाना पड़े हैं यह मैं देश को इस सदन की पवित्र जगह से वादा करत जिसको जो अरोप लगाने लगाने लेकिन देश को लूटने नहीं दिया जाएगा और जो लूटा है और लूटाना पड़ेगा आदाने अद्धक जी देश शुरक्षा और सांती का एसास कर रहा है देश पिछले दस वर्ष की तुलना में शुरक्षा के चेत्र में देश आज वाकई ससक्त हुआ है आतंगवाद नक्सलवाद एक छोटे डायरे में अपसिंता हुआ है लेकिन भारत की जो टरिजम के प्यती जीरो टॉलरंस नेती है आज पूरे विश्व को भी भारत की इस नेती की तरब चलने के लिए मजबूर होना भारत की सेना है सीमाओं से लेकर के समंदर तक अपने सामर्थ को लेकर के हमें हमारी सेना के परातम पर जर्व होना चाहिए हम कितना ही उनके मोरल तोड़ने की कोशिश करें मुझे मेरी सेना पर भरोसा है मनुके सामर्थ को देखा है कुछ राज नेता सेना के लिए हलके फुलके शब्द बोल दे है इससे मेरे देश की सेना डिमरलाई होगी ये सपनों में कोई रहते है तो निकल जाए देश के मुर्ग को वो खतम नहीं कर सकते है और किसी के एजन्ट बन करके इस प्रकार की भाशागर कहीं से बूपती है देश कभी स्विकार नहीं कर सकता है और जो खुले आम देश में अलग देश बनाने की वकालत करते है जोडने की बाते छोड़ो तोड़ने की कोशिस करिया रहे आपके अंदर क्या पढ़ा हुआ है क्या इतने टुकड़े करका है भी भी आपके मन को समादान नहीं हुआ है देश के इतने टुकड़े कर चुके हुआ और टुकड़े करना चाहते हो कब तक करते रहोगे आदनिय अद्धर जी इसी सदन में अगर कश्मीर की बात होती थी तो हमेशा चिंता का स्वर निकलता था छिटा कसी होती थी आरोप प्रत्यारोप होते थे आज जम्मु कश्मीर में अभूत पुर्व विकास की चर्चा हो रही है परियतन लगातार भर रहा है जी ट्वेंटी समीट होती है वहाँ पुरा विश्वाज उसकी चराना करता है आर्टिकल 370 को लेकर कैसा हुआ बना के रखा था कश्मीर के लोगों ने जिस प्रकार से उसको गले लगाया है कश्मीरी जनता ने जिस प्रकार से गले लगाया है और आखिर के लिए समझ का किसकी देन थी किसने देश के माथे पर मारा था किसने बानत के समिधान के अंदर इस प्रकार की दरार करके रख्य हुई थी आदर नियर्दिक जी अगर नेहरुजी का नाम लेते हैं तो उनका बुरा लगता है लेकिन कश्मीर को जो समसाई जेलनी पड़ी उसके मुल में उनकी ये सोचती और उसी का परणाम है देश को प्रकार के लोगों को देश के लोगों को नहरू जी की गल्टियों का बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ी है। सब्सक्राइशन फरस्ट है। आदे नियों देख जी। मैं सभी राजनितिक जलों के नेताओं से आग रहत हुँगा। आरोब प्रत्यारोब अपनी जगा पर होता है। लेकिन देश से बढ़कर कुछ नहीं होता है। और इसलिए आगे मैं निमंतर देता हुगा। कंद से किंदा मिला करके हम देश के निर्मान के लिए आगे बढ़ें। राजरिती में किसी भी जगा पर रहते हुए भी राष्ट्र देर्मान में आगे बढ़ने में कोई रुकावत नहीं आती है। आप इस राह को मत चुए। मैं आपका साथ मांग रहा हूँ। मा भारती के कल्यान के लिए साथ मांग रहा हूँ। मैं विश्व के अंदर जो अउसर आया है। उस अउसर को भुनाने के लिए आपका साथ मांग रहा हूँ। मैं आपका सयोग चाहता हूँ। और अगर आपका हाथ इंटे फैकने पर ही तुला हुआ है, तो आप लिख करके रखिए आपकी हर ईट को मैं विक्सीद भारत की नीव मजबूत करने के लिए लगा हुगा। उचाल लीजिए, आपका हर पत्थर भारत के समरुद्ध, भारत के विक्सीद, भारत के सपने को समरुद्ध बनाने के लिए, हर पत्थर को मैं काम में ले लूँगा, ये भी मैं आपको दिविश्वा दिलाते हुआ। अर्दु की होना भी नहीं चाहिए, क्योंकि मैं जानता हूँ, ये नामदार है, हम कामदार है। और हम कामदारों को तो नामदारों से सुनना ही पड़ता है। तो नामदार कुछ भी कहते रहें, कुछ भी कहने का उनको तो जन में जात अधिकार मिले हुए हैं। और हम कामदारों को सुनना होता है, हम सुनते भी रहेंगे और देश को सहचते भी रहेंगे, देश को आगे बढ़ाते रहेंगे। आधनी अध्यक जी, आपने बुझे, इस कवित्र सदन में आधनी राजपती जी के पुद्वधन को समर्थन करने के लिए बोलने का उसक दिया। नादानी राजपतीजी के उद्वोजन को समर्थन देते हुए, दन्यवाद परस्थाव पर आभार व्यक्त करते हुए, मेरी वानी को जराम दे चाहूं. झालिघ्टो पर समर्ण परस्टियू परस्ट Chief ुक्ऌli परस्थाद परस्थे रालिвин पडिस Iya याँ त राल। दन्यवाद प्रस्ताव पर श्रीमती अपुरुपा पोद्दार और एनके प्रेमचंदन ने अपने अपने संशोदन प्रसुत किये हैं अब मैं सभी संशोदों को एक साथ सभा के मतदान के लिए रखता हूँ प्रस्ताव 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 पर अपनी बात रखी और इस दोरान उनके निशाने पर कॉंग्रेस पार्टी रही जज करने का काम नियाए धीश का तो अपने लंबे संबोधन में कहीं मैंट्रपूर्ण बाते पीम ने कहीं रश्टाचार के खिलाव लड़ाई चलती रहेगी जिन्होंने लूटा उन्हें लॉटाना पड़ेगा चांच करना कि एजन्सियों का काम है एजन्सिया स्वतंत्र होती है और सम्विदान ने उनको स्वतंत्र रखा हुआ है और जज करने का काम नियाए धीश का है जज करने का काम नियाए धीश का है और वो अपना काम कर रहे हैं और अज़िए इस पवित्र सदन में फिर से दोहराना चाहूंगा जिसको जितरा जुल्म मुझपcl करना है कर ले मेरी ब्रस्था चार के खिलाब लड़ाई चलती रही जिसने देश को लूटा है उनको लोटाना पड़ेगा जिन्होंने देश को लूटा है उनको लोटाना पड़ेगा यह मैं देश को इस सदन की पवित्र जगा से वादा करता हूँ जिसको जो अरोप लगाने लगाने लेकिन देश को लूटने नहीं दिया जाएगा और जो लूटा है और लोटाना पड़ेगा अब डबल एम रिब्स के साथ गैलन्ट एडवांस टीम्टी रीबार्स निर्माण का रियल हीरो